Hi friends, thanks for stopping by. This is Vineet Man right here and you are watching ONS Study Circle. Friends, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Excel interview questions and answers के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली ये वीडियो। हम Excel interview questions and answers की पूरी प्लेलिस्ट लाएंगे, पूरी सीरीज बनाएंगे। जैसा कि हमने प्रीवियस वीडियो डाली थी जॉब नोटिफिकेशंस के ऊपर, उसमें हमने बात करी थी कि आपके इंटरव्यू की प्रिपरेशन कराना हमारी जिम्मेदारी है। अभी जो excel है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, हर कंपनी में excel पे काम होता है और excel पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हम इस पे आपको जॉब नोटिफिकेशन में बताएंगे कि excel आपको आता है तो कहाँ कहाँ आपकी जॉब लग सकती है। तो आपको फ्रेंड्स ये वीडियो देखना बहुत ज़रूरी है। पूरी कंप्लीट प्लेलिस्ट बनेगी, पूरी कंप्लीट सीरीज बनेगी अलग अलग पार्ट्स में। ये आपकी एक इन्वेस्टमेंट है। इन्वेस्टमेंट का क्या मतलब है, यहाँ पे आप अपना इन्वेस्ट करेंगे टाइम, लेकिन आपको मिलेगी यहाँ पे excel की नॉलेज फ्री ऑफ कॉस्ट, क्योंकि यूट्यूब पे आप देख रहे हैं। इससे आपको बहुत बेनिफिट रहेगा। जब इंटरव्यू में एक कैंडिडेट सिलेक्ट होकर आ जाता है तो उसके चेहरे पे जो खुशी होती है वो खुशी लाने में मदद करेगी ये videos. आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को।
Excel interview questions and answers. जब आप excel से रिलेटेड कोई इंटरव्यू देने जाते हैं जहां आपको पता है कि इंटरव्यू में आपसे excel से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो आज की इस वीडियो में हमने चार ऐसे पॉइंट समराइज़ किए हैं जिनकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। excel का इंटरव्यू बेसिकली दो तरीके से लिया जाता है। पहला, आपसे पूछा जाता है कि आप कुछ करके दिखाएं कि आपको excel में क्या-क्या आता है। दूसरा, आपसे कुछ स्पेसिफिक मेथड या कुछ स्पेसिफिक फार्मूलाज पूछे जाते हैं। तो दोनों ही केसेस में अगर आप इन चार पॉइंट्स पे वर्क करेंगे तो डेफिनेटली ये आपके लिए एक एड ऑन होगा और excel से रिलेटेड इंटरव्यू में आपकी सक्सेस की रेट को बढ़ाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। पहले पॉइंट में हम कवर करेंगे फार्मूलाज, जिसमें हम कवर करेंगे वी लुकअप, एच लुकअप और सम इफ. ये कैसे वर्क करता है इसको हम एक डाटा के थ्रू समझते हैं। वी लुकअप के लिए मान लीजिए कि हमारे पास यहाँ नाम है स्टूडेंट्स के, यहाँ रोल नंबर है और यहाँ उनके मार्क्स हैं कि उन्होंने कितने मार्क्स अचीव करे हैं। तो अगर मैं यहाँ चाहता हूँ कि मैं यहाँ सिर्फ नाम टाइप करूँ स्टूडेंट्स का, लाइक रोहन, तो यहाँ ऑटोमेटिकली उसने कितने मार्क्स अचीव करे हैं वो आ जाए। तो ऐसा आप कैसे कर सकते हैं? अब देखिए, ये पहले पूछ रहा है कि लुकअप वैल्यू, that means कौन सी वैल्यू को आपने देखना है। हम अगर कोई यहाँ कोई वैल्यू ऐड होती है तो हमने उसको देखना है, यहाँ जो हम डालेंगे उसको देखना है। तो ये हमारी लुकअप वैल्यू है। फिर ये पूछ रहा है कि टेबल एरे कौन सा है, तो ये हमारी टेबल है।
आप इसको कोमा करें, कोमा देखिए यहाँ कोमा का सिंबल है, कोमा जैसे ही आप प्रेस करेंगे तो आप नेक्स्ट उसमें शिफ्ट हो जाएंगे। अब ये पूछ रहा है कि कॉलम कौन सा है, तो देखिए ये कॉलम होते हैं, जैसे डी ई एफ ये कॉलम है और वन टू थ्री ये रोज हैं। तो इसमें देखिए हमारे पास कॉलम कौन सा है, column first, column two, column three. तो थर्ड नंबर पर जो फिगर है वो हमें चाहिए, तो आप टाइप करें थ्री कोमा, हमें इसमें कोई एडजस्टमेंट नहीं चाहिए, आप टाइप करें ज़ीरो देन एंटर। अब देखिए रोहन ने 565 मार्क्स ऑब्टेन करे हैं, तो यहाँ ऑटोमेटिकली जैसे ही आप रोहन टाइप करेंगे ऑटोमेटिकली उसके मार्क्स आ जाएंगे। अगर आप टाइप करें मोहन, तो मोहन के कितने मार्क्स हैं वो भी इसमें आ जाएंगे। सोहन, तो ऐसे आप नाम टाइप करके उसके मार्क्स यहाँ शो कर सकते हैं। अगर कहीं टिकटिंग काउंटर में देखें जहाँ टिकट्स बुक होती है, या फिर कहीं रिसेप्शन पर देखें तो वहाँ ऐसे फार्मूलाज का बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। या फिर अगर आपको कस्टमर का डाटा एक्सट्रैक्ट करना है, आपके पास for example thousands of customer है, तो वहाँ वी लुकअप का बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अब देखिए अगर हम इसको ब्लैंक कर दें तो यहाँ एरर आएगी, तो इसके लिए एक बोनस आप ले सकते हैं, एक बोनस टिप है, आप टाइप करें इफ एरर, इस पूरे फार्मूला को आप ब्रैकेट में लें और अगर एरर है तो कुछ भी ना शो करे, डबल इन्वर्टेड कोमास, एंटर। तो देखिए अगर यहाँ कुछ भी नहीं टाइप होगा तो कुछ शो नहीं होगा। रोहन, रोहन के मार्क्स, मोहन, मोहन के मार्क्स, और अगर कुछ भी यहाँ आप टाइप नहीं करेंगे तो यहाँ कुछ नहीं आएगा। सेम हम कर सकते हैं एच लुकअप के केस में, बट वहाँ स्ट्रक्चर जो डाटा का है वो डिफरेंट होगा। अब देखिए हमारे पास यहाँ जो नाम है वो एक कॉलम में है, बट अगर नाम आपके पास अलग-अलग कॉलम में हो तो वहाँ आप यूज़ करेंगे एच लुकअप। बाकी इसमें कोई डिफरेंस नहीं है, कॉन्सेप्ट में सेम है। वी लुकअप आपका वहाँ यूज़ होता है जैसे जहाँ आपके नाम जो है वो एक कॉलम में है, रोल नंबर सारे एक कॉलम में है, बट जहाँ आपके नाम जो है वो अलग-अलग कॉलम में है, रोल नंबर अलग-अलग कॉलम में है, मार्क्स ऑब्टेन अलग-अलग कॉलम में है, तो वहाँ आप वी लुकअप यूज़ नहीं करेंगे, वहाँ आप यूज़ करेंगे एच लुकअप। फॉर एग्जाम्पल अब देखिए मैं यहाँ टाइप करता हूँ रोहन, यहाँ टाइप करें एच लुकअप। अब ये पूछ रहा है कि लुकअप वैल्यू, किस वैल्यू को देखना चाहते हैं, इस सेल में जो वैल्यू होगी हम उसको देखना चाहते हैं, कोमा, आप अपनी टेबल बताएं, ये हमारी टेबल है, कोमा। अब देखिए ये पूछ रहा है रो, वहां उसमें वी लुकअप में पूछा था कॉलम, क्योंकि one first second third, but यहाँ कॉलम जो है ये नहीं पूछेगा, यहाँ पूछेगा रो, क्योंकि एक रो में पूरी नेम का डाटा है, मतलब एक डाटा जो है वो एक रो में है पर अलग-अलग कॉलम में हो सकता है। तो यहाँ आपसे पूछेगा रो नंबर, तो फर्स्ट रो में आपके पास नाम है, सेकंड रो में रोल नंबर है, थर्ड रो में आपके पास मार्क्स ऑब्टेन्ड है। तो यहाँ आप टाइप करें थ्री, देन ऑफ कोर्स हमें यहाँ भी कोई एडजस्टमेंट नहीं चाहिए, आप टाइप करें जीरो देन एंटर। तो देखिए रिजल्ट जो है वो सेम आएगा, बट वी लुकअप कहाँ यूज़ करना है, एच लुकअप कहाँ यूज़ करना है, वो मैटर करेगा आपके पास डाटा जो है वो किस फॉर्मेट में है। अगर इस फॉर्मेट में आपके पास डाटा है आप यूज़ करें वी लुकअप, अगर फॉर्मेट ये है तो आप यूज़ करें एच लुकअप। अब हम बात करते हैं सम इफ के फॉर्मूला की। फॉर एग्जांपल ये आपके पास कुछ कंट्रीज़ हैं और आपको किसी पर्टिकुलर लाइसेंस को अवेल करना है और हर कंट्री के लाइसेंस का अमाउंट यहाँ मेंशन है। तो अगर हम सिंपली टोटल करें तो यहाँ जो फिगर आएगी वो एक्चुअल नहीं है, क्योंकि कुछ कंट्रीज़ हैं जहाँ हमें लाइसेंस नहीं मिला। तो जिन कंट्रीज़ में हमें लाइसेंस नहीं मिला उस कंट्री में हम क्यों पेमेंट करेंगे उस कंट्रीज़ को? तो हमें पेमेंट सिर्फ उन्हीं कंट्रीज़ को करनी है जहाँ जहाँ कंट्रीज से हमें लाइसेंस मिला है। तो दैट मीन्स अगर यहाँ येस होगा तभी उसके अमाउंट को हम सम करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। तो ऐसा आप कैसे कर सकते हैं? आप कर सकते हैं सम इफ के थ्रू। अब देखिए ये पहले पूछ रहा है कि रेंज, ये आपकी रेंज है और क्राइटेरिया, क्राइटेरिया येस होना चाहिए। अगर ये आपका स्मॉल कैप्स लॉक है कोई फर्क नहीं पड़ता। दैट मीन्स इस रेंज में जो जो येस है उसको सम करेगा। और देखिए अब पूछ रहा है सम रेंज, किसके बिहाफ पे कौन सी रेंज को आप सम करना चाहते हैं, इस रेंज को। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जहां जहां यहाँ येस होगा सेम उसी के अकॉर्डिंग जो रेंज आपने दी है उसको ये सम करेगा। देखिए अगर हम इसको मैनुअली करें, देखिए यहाँ येस है, यहाँ येस है, तो सेम अमाउंट आएगा। और अगर हम सभी में येस कर दें तो फिर टोटल अमाउंट आ गया। आप किसी उसमें नो टाइप करें तो वो एक्सक्लूड हो जाएगा। तो ऐसे डायनामिकली वर्क करता है। तो येस नो में आपने इसके कंडीशन लगाई, तो ऐसे आप वर्क कर सकते हैं सम इफ के। अब हम बात करते हैं फॉर्मेट सेल्स। अब देखिए आपकी एक डेट है, ये हमारी डेट है, हम इसमें वन प्लस करेंगे तो नेक्स्ट डे की डेट आएगी, वन माइनस करेंगे तो एक दिन की प्रीवियस डेट में चले जाएंगे। बट अगर आप चाहते हैं कि नहीं इसमें आपको सिर्फ मंथ और ईयर दिखाई दे तो वो आप कैसे करेंगे? उसके लिए आपको जाना है फॉर्मेट में। आप देखिए राइट क्लिक करें, फॉर्मेट सेल्स पे क्लिक करें।
उसमें आपके पास ऑप्शन है कस्टम, इस पर क्लिक करें। अभी बाय डिफ़ॉल्ट देखें D D that means day day, month month और 4 टाइम्स ईयर। आप इसको मैनिपुलेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप सिर्फ दिन देखना चाहते हैं तो डी डी एम एम कर सकते हैं, तो सिर्फ डेट और मंथ है, या वाई वाई कर सकते हैं तो डेट और ईयर है। और अगर आप डेट के साथ डे भी पता करना चाहते हैं तो डी डी डी। अब देखिए ये आपको ये भी बताएगा कि कौन सा दिन था उस टाइम। तो अगर आप ऐसे कर सकते हैं। या अगर हमें डेट नहीं चाहिए, डे नहीं चाहिए, तो आप इसको मैनिपुलेट कर सकते हैं। आप टाइप करें डी डी और यहाँ टाइप करें वाई वाई। देखिए तो यहाँ आपका सिर्फ डेट आ गई और उसके रिस्पेक्टिवली उसका ईयर आ गया। तो ऐसे आप डेट के फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं। डी से आपका होगा डे, एम से होगा मंथ और वाई से होगा ईयर। तो इसको आप टेस्ट कर सकते हैं और डेट फॉर्मेट को आप फॉर्मेट कर सकते हैं फॉर्मेट सेल्स में जाके। अब हमारा फंक्शन है अगला रिमूव डुप्लीकेट। फॉर एग्जांपल अगर आपके पास कुछ फिगर्स है, अब देखिए जैसे ये हमारे पास फिगर्स है, फॉर एग्जांपल किसी प्रोडक्ट की वैल्यू है, हम इसको यहाँ पेस्ट करते हैं। अब इसमें से देखिए बहुत सारी फिगर्स ऐसी हैं जो डुप्लीकेट है, तो आप चाहते हैं डुप्लीकेट वैल्यू हटा दें, सिर्फ यूनिक वैल्यू का टोटल बताएं। तो ऐसे आप एक शॉट में कैसे डुप्लीकेट वैल्यू हटा सकते हैं, उसके लिए आप पहले तो उस डाटा को सिलेक्ट करें, फिर देखिए आप डाटा में जाएं, डाटा में रिमूव डुप्लीकेट इस पर क्लिक करें और यहाँ ओके प्रेस करें। देखें ऑटोमेटिकली जो डुप्लीकेट वैल्यूज़ थी वो हट गई। आप सिंपली प्लस करें और आप बता सकते हैं। अब अगला फंक्शन है हमारा ग्रुप अनग्रुप। ये कैसे वर्क करता है, इसके लिए हम इसको एक डाटा के थ्रू समझते हैं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपके प्रोडक्ट्स हैं A B C D E और ये प्रोडक्ट्स अलग-अलग जोन में सेल होते हैं। तो यहाँ ईस्ट में, वेस्ट में, नॉर्थ में, साउथ में उनकी सेल्स क्वांटिटी है कि वो कितने कितने सेल हुए हैं, और यहाँ उस क्वांटिटी का टोटल है, और यहाँ उनका प्राइस है कि कितनी वैल्यू पर सेल हुए हैं, और यहाँ उस वैल्यू का टोटल है। बट अगर आप दिखाना चाहते हैं कि नहीं ऐसे नहीं, फॉर्मेट सिर्फ टोटल दिखाएं, और अगर आप कोई आपके पास पॉइंट हो जाए कि आप क्लिक करके जोन वाइज भी देख पाएँ, तो ऐसा आप कैसे कर सकते हैं? ऐसा आप कर सकते हैं ग्रुप अनग्रुप के फार्मूला के थ्रू। इसके लिए आपको क्या करना है, पहले उस कॉलम को सिलेक्ट करें, जैसे देखिए हमें क्वांटिटी को एक ग्रुप में करना है, आप ग्रुप पे क्लिक करें, ग्रुप। अब देखिए ये पूछ रहा है रो या कॉलम, बट ये तो हमारे अलग-अलग कॉलम है, तो आप कॉलम सिलेक्ट करें। बट आप अगर आपका रो के केस में है तो आप रो के केस में भी कर सकते हैं। आप कॉलम पे ओके करें, आप सिंपली इसको माइनस पे क्लिक करें तो देखिए ये आपका हाइड हो जाएगा। ऐसे ही आप दोबारा इस पे सिलेक्ट करें, हमने ईस्ट से लेकर साउथ तक सिलेक्ट कर लिया और यहाँ इसका टोटल है। दोबारा आप ग्रुप पे क्लिक करें, कॉलम पे क्लिक करें, ओके, माइनस पे क्लिक करें। अब क्या होगा, अब आप सिंपली ये दिखा सकते हैं कि प्रोडक्ट जो ए था उसकी टोटल सेल क्वांटिटी इतनी है और उसकी वैल्यू इतनी है। अब अगर मैनेजमेंट उसको जोन वाइज देखना चाहती है तो वो प्लस पर क्लिक करके उसको देख सकती है। देखिए जैसे ये प्लस का साइन है, इस पर क्लिक करेंगे तो उन्हें पता लग जाएगा कि ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ में क्या-क्या वैल्यू है। ऐसे ही वो सेल क्वांटिटी में भी देख सकते हैं। और अगर आप इस ग्रुप को हटाना चाहते हैं, आप सिलेक्ट करें, जैसे आपने ग्रुप पे क्लिक किया था अनग्रुप पे क्लिक करें, कॉलम ओके, सिलेक्ट करें इसको, अनग्रुप पे क्लिक करें, कॉलम ओके। तो ये फंक्शन है फ्रेंड्स ग्रुप अनग्रुप का। तो आज की इस वीडियो में हमने बात करी फार्मूलाज के बारे में, फॉर्मेट सेल्स के बारे में, रिमूव डुप्लीकेट और group ungroup. So that was it for the video friends, thanks for watching.